वचनामृत क्रमांक उगनीश साथसो महानिती वाक्यवसो चोपन मौ वाक्यवसो चोपन गुरुने आसने बैसु नहीं। परमकृपाल एक गुरु जे आसन पर बैठा हो हे ते आसन पर बैसु नहीं। केम के गुरुनी बधी वस्तु पूजिनिय छे, ते साधनों ते गुरुनी स्मृति करावे छे, ते गुरुनों आसन, कपडा, देह, घर वगेरे गमे ते वस्तु होय ते पूजिनिय छे परंकृपाल देवना समयमा एक ममुक्षुए परंकृपाल देवनों धोतियों पहरी ते जोईने परंकृपाल देवे कईउं के आम करवूं योग्य न थी बुधामरत भाग तरणमा एक पत्रमा लखे छे, के भक्ती परदर्शित करता परंकृपालू देवे ते महात्मा वर्ते चे ते देहने, भुमीने, घरने, मार्गने, आसनादी, सर्वने नमस्कार करया छे चस्सो चिम्मो ते पत्रमा आवाद परंकृपालू देवे लखी के ते महान आत्माओ जे देहमा वर्ते चे देह पर नमन करवायोगी छे, ते भुमी, ते घर, ते मार्गने, आसनादी, सर्वने परंकृपालू देवे नमस्कार करया ले भक्ती प्रदर्शित करता परंकृपाल देवे आलक्यों, ते यां कोई ने वो प्रश्न उठेओ चे मूँख चुने करया, एना कारण शोदवा जता हाथ लागतू न थी, पन भक्ती मान रदें रदय, ते ते निमिते उल्लास जरूर पामेच, जेने जे सत्पृप्रश्पते भक्ती होए, तेने तो तेमनों दे जोईने, के तेमनी भुमी ज्यां रहा होए, के ते घर के मार्गे आसनादी, उल्लास भाव जरूर आवे छे, रुमांच पन थी आवे छे, मर्तू उट मारवाड भनी जुए छे, उटे रगिस्तान नो राजा केवाई, तो मर्तू उट क्या जुए मारवाड भनी, एम केवाई केवच छे, तेम प्रेमना संस्कार होती तेते दिशावपन प्रिये यह होए, ते स्थान एने पोताना ते प्रतेना प्रेमना संस्कार ने लईने ते प्रिये लागे छे, परमकृपाल देवनों पत्रावे तेरे परमपुझे प्रभुष्वी जी नमस्कार करीने तेने फोड था, जंगलो मापन जीने एने उपरम की अने किले नमस्कार करे, पच्छी एने फोड़े कागलने जाने आजे मने के नव निधान मड़िया प्रुपालनों पत्र छचमीने आवे तो एमने गणों विराय वेदा है एले प्रवश्री ते पत्र ने नमसकार करिने फोड़ता माथे चड़ावता ए बधा उपकार व्रती ना बहिय सिनों ऑचे समझया वण उपकार शो समझे जीन सरूप ए प्रेम तो जी अनुभवे ते जाने समझा वन उपकार सो मगवाने तो आपड़ा पर घणो उपकार करेऊ पड़े उपकार ने तुझे समझे ए जनु महत्मे जाने परंकृपाल ने के देवे छेख छली वक्ते ववानिया जारे छोड़े हूँ ते वक्ते ते घर ने ते डेहली ने मातुश्री पितास्री तथा मित्रों ने नमस्कार बारंबार करेवा छेवते जता गामने पर नमस्कार करेवा ते जो इने तेमना मित्रे पूछू के कदी न इने आजे के माम बर्तो छो कोई दिवे समय आवू करता हैं ती दरेक वक्ते जाओ आजे के मता पिता के बधाने नमस्कार करो छो इतले गामने पर नमस्कार करे अच्छे ले तो प्रंक रुपालु देवे शु कहूं कि आगल उपर समझा से समाटे में नमस्कार करिये च्छे आगल उपर समझा से ते भाई अजी कहे च्छे के हवे समझायों कि फरी ते ववाणिया आवनार नोता अंती मतूं यले फरी ववाणिया आवनार नोता जे जे निमित्तो कार भूत है होए कि थे शक्वा संभव होए तेना प्रतिनों बहमान पणू जे अंतर्मा उंडू रहूं छे तेज आवी बाहेचे इस्ठाव करावे छे अंतर्मा जेना प्रति प्रेम छे तेना कारणे आवदा नमस्कार दी क्रिया धाई छे तेर्थन करोना पंच कल्यानक स्थानों के तेना वर्णनों पर उल्लासनु कारण थाई छे जेने अंसे पड़नु भवी न थी तेने बुद्धी थी तेनों ख्याला वो अशक्ये छे ये प्रेम जेने अनुभवयों न थी तेने के छे खाली बुद्धी थी सामाटे ए घर आदीने के प्रत्वियादीने भुमी आदीने नमस्कार करिये छे ये तो जेने प्रेमे सत्पुर्षत्य आवयों होए येने उपकार वेदायों होए तेने केचे आवात अनुभम मावी शके बाकी खाली बुद्धी थी ख्याला वो अशके छे माटे गुरुने पुज्यमानी तेमना आसने बैसू नहीं पन भक्ती भावे तेवा आसन कपड़ा वगेरे ना दर्शन करी तेमना गुणोंनी स्मृति करू येना निमित्ते येना गुणों याद करू अवे वाक्य थेऊं बस्थो चोपनम गुरुने आसने बैसू नहीं अवे वाक्य बस्थो पंचावनम कोई प्रकार नी तेती महत्ता भगोनी गुरुना नामे कोई प्रकार नी महत्ता मोटाई मेड़ुनी गुरुना नामे पोता नो महत्त्मे वधारी मोटा थवा प्रैत्न करूनी जेमके आकालमा परंकृपालो देवनो नाम लईने जो कोई एम कहे कि परंकृपालो देवे प्रत्यक्स्ती कल्यान था एम कहीं छे कल्यान प्रत्यक्स्ती था अने अमे तमने मार्ग बताविये छे तेती प्रत्यक्स अमने मानवा जो ये एवो कोई गरभीत भाव जणावे तो ये परंकृपाले ना नामे मोटा थाई ने महत्ता मिडवाई छेचे तो तमा अगनान गुण छे नहीं अने परतेक्स नी कल्यान थाई परंकृपाल देव तो अवे परुक्स थाई गिया अवे परतेक्स कोण? ये तो मारे विचारू जो ये प्रतेक्ष वगर थाई नहीं प्रतेक्ष नी बलिहारी छे ये मों कोई ना न थी पाना गम्मेत यवा व्यक्तिने गुरुमानी अने अनी आगनामों भर्तवूं ये मों आपनों कल्यान न थी प्रतेक्ष ना नी जो ये प्रत्यक्ष जने आत्मा प्रत्यक्ष थे हो हुए यह वो पुरुष जोई है नाम अपड़ा जेवा प्रत्यक्ष थी काम नहीं था है एम गुण जोई है खाली वेश के वहवार मातर थी कल्याण न थी अने वेश धर्या जो सिद्धी था है तो भांड भवया मुक्षे जाए वेश मा कल्याण थी कल्याण तो पुताना अंतरंग आत्म गुणो जे दोश्चो नास्थवा थी प्रक्ते ये होए तोज था है पुतानों कल्याण जेने करिऊ होए एज विजाने बतावी शके जे सद्धुर्णी भख्ती जे गणानी और योजी छे ते एमने कही भख्ती जोईती न थी ते भख्ती तो मातर शिश्यना कल्याण ने अरते कही छे एमने कही पुजाओ मनाओ न थी एतो पुतानों करी लिदूं उड़तु आ एने कही मलवा आवे के पूजे एने कही गमे नी एमने एमने उड़तों समय भगड़े एमना आनन्दमा विख्षे पड़े पर अनन्दी दया ने कारणे आ बदो उपदेश आपे छे एभी जारे आत्मा मा एवो स्थिर रवानों वदे न होए तो नहीं तो सरूपमा स्थिर बारत ना आवे लेगनानी नो दे बे कारणने लिएने भी दिमान पड़े पड़े छे पोताना कर्म भगवा मा तेने भी जाना कल्यान ने माटे माटे गुरुने पुज्यमानी अथवा गुरुना नामे कोई परण प्रकारनी महत्ता एटले मोटाई मेड़गों नहीं पन सदा तेमनो आगनांकित शिश्य थवा प्रयत्न करूँ तेमनी आगना उठावे एमनो शिश्य थवा प्रयत्न करूँ गुरु थवा नहीं अने जेने आखा जगतना शिश्य थवा रुप द्रश्टी वेदी न थी ते गुरु थवा ने योग्य न थी आखा जगतना शिश्य थईने बैठा जे कृपाले ना अंतरमों तो आखा जगतना में शिश्य थईये गुरु थईयें न थी इटले प्रवुश्य ने नमस्कार करे सुभाग भाईने नमस्कार करे जया जया गुण जुए त्या नमस्कार करे हमें मोटा चे वो भावज जिना रदे मान थी त्यारे गुरु थवाने लाइक थाया चे यले पंचा बसो पंचाउन वाके कोई प्रकार नी तेथी महत्ता येले मोटाई भोगूनी अविवस्व छपनु वाकियर तेथी शुक्ल रदय तत्वग्नान नी वृध्धी करूँ पन तत्पूरुष जो मल्या होए तो ये तेना योग बड़े महारू आतमा समन्धी आदीनु तत्वग्नान बधारू वृध्धी करूँ वाकि बस्व पंचावन जेमनों माची गया मोक श्री गुरुना नामे महत्ता भोगूनी पन आवाकि मयम कयों के श्री गुरु मलवा थी हवे रदय ने शुक्ल करी अर्थात रदय मा मात्रा आतमार्त नोज लक्ष राखी आ भवना भवतिक सुखो के पर भवना देवलोक आ पादिना सुखोनी कामना तजी शुक्ल रदय तत्व ग्नान नी भृद्धी करूँ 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 शुक्ल रदय के शुक्ल अ आर्थ छे दुखी छे तेने शीताल एवू आत्म सुखा आत्म तत्व क्यांथी प्रतीति मा आवे। शुकला अंतह करण एटले सुँ त्यारे पुजिश्री कहे पाप विनानु अंतह करण ते शुकला अंतह करण पाप विनानु अंतह करण एटले मन अंतरं इंदरी ते अंतह करण करण रिंदरी अंदरनी इंदरी ते मन छे पाप विनानु अंतह करण ते शुकला अंतह करण त्याग वेरागे वालू चित्त ते शुकला अंतह करण त्याग वेरागे सहिज्य मन छे तेने शुकला अंतह करण कईव शुकले अटले पवित्र पवित्र रदेवडे जीव अजीव आधी साथ तत्व आश्रव संबर बन्दमोक्स निरजरा अत्वा अनोपदार जीव अजीव आश्रव संबर बन्दमोक्स निरजरा पापुन्य अनोपदार अत्वा छद्रविय जीवास्तिका जीवास्तिका द्रमास्तिका आकास अस्तिक इने काल द्रविय, अच्छ द्रविय के छपद अत्मा छे, नित्य छे, करता छे, भुक्ता छे, मोक्षन मोक्षनों पाई छे, आब उनों तत्वी ग्नान छे, तात्वी ग्नान छे, तो पवित्र रदेवडे, जीवादी, सात्तत्व, नवदार छद्रविय के छपद विगेर तत्व ग्नान नी वृद्धी करूँ सद्गुरु मढया साचु मार्दर्शन मढयू तो वे अंतवकर्ण नी शुद्धी करीने एमना पासेती ग्नान मेलवू अना दिनु अग्नान चालिवावेचे पोतानु भान न थी तो जीव कोने के आश्रव सुँ, संबर सुँ, निर्जिरा सुँ, बंद सु, मोक्ष सु, पाप सु, पुण्य सु यने जानू ये लाब लोँ होँ है येले कृपाल न के तेथी येले सद्गुरु थी शुक्ल रदे करीने तत्वक नान नी अवे बृद्धी करू समाधी सुपान मा तत्वक नान समदिके छे प्रवच्चन एकले जिनेंद्र सर्वग्न वीत्रागे प्ररुपेला आगाम छे प्रवचन, प्रक्रुष्ठ वचन कोने केवा जिनेंद्र सर्वग्न भगवन्त्वे केवल नान थी प्रवपदार्थोनु सरूप एथा तथे जोईने जे वर्णन करियून वितराग भावे तेनु नाम आगम छे। प्रवपदार्थोनु वर्णन करियून वितराग भावे तेनु नाम आगम जनाविय। ये अस्तिकाय न केवाई ये काल द्रवेज केवाई बहु प्रदेशों जेने होए तेनु नाम अस्तिकाय केवाई छे। द्रव्य गुण परिये वत द्रव्यम गुण ने परियाय थी युक्त जे होए ते द्रव्य छे। गुण सहव अर्ती छे परियाय क्रम बरती छे। गुण हमेशा द्रव्य नी साथे जरे। गुण एकलो नरे। नान गुण दर्शन गुण क्या रे। नान नानिमा रे। नान आत्मानु गुण चे आत्मा मारे। गुण अलग कहीं देतान थी के बहिड वेचाता मलतान थी बार थी लावी दिये गुण हमेसा गुणीमा होई एलिए गुण सहब अर्थी हमेसा साथे रहे अन्ये परियाई करम बर्थी छे प्रतिक परियाईनी वर्तमां स्थिती एक समय मातर छे एक समय मा दरेक द्रवे कहो पदार कहो वस्तु कहो एनी परियाई बदलाई जाई छे आपने भले वो मोडो ख्यालावे जेमके एक कपडू छे ए आपने कोठी माम की दिये 25 वरसे का दिये जेंकि आपने याँ जिन थर्वाक से उमले या तो पाटी जाए हूं आपने करिये थिए अपने कोजने वापरियों ना थी तो के प्रती समय एक द्रवी नी बदलाई छे जेमके आपना छे तरवीत है गले थिमे दिमे भृदय केम थतू जाए एकदम नती थतूं एनि क्रियाओ प्रती समय एमा परिवर्तन थ्याज करे छे इतले ज्रविय जेमा गुणने परियाए निरंतर होए हमेशा तेनू नाम ज्रविय छे वस्तू पणे जेनू निश्यत है छे तेनू नाम पदार छे जे खरेखर छे जेनी अस्ती छे जेनू हुआ पणू त्रेकाल छे ते पदार्त केवाई स्वभाव रुपे वगाथी तत्व एमू नाम पड़ियू जेनो पोतानो स्वभाव छे दरिक द्रवेनो माटे तेनू नाम तत्व पड़ियू छे जेवी रिते अंधकार वाड़ा महलमा हातमा दीवोलीने बदा पदार्तो आपड़े जोईये छे अंधकार होएं दीवोलीने जे तो बदु देखाएं अंधकार मापड़े लूँ छता देखाएं तेम त्रिभुवन रूप मंदीर माँ प्रवचन रूपी दिवावडे शुक्षम, स्थूल, मूर्तिक, अमूर्तिक पदार्तो देखिये छे त्रिभुवन त्रने लोप रूप जाने मंदीर एडले घरमा शास्तर रूपी दिवावडे शुक्षम, पदार्तो कया, स्थूल कया मुर्तिक ले रूपी द्रवे कहा अरूपी कहा ते बधुं ते नाथी जानी शकाई छे प्रवचन रूपी नेत्र वड़े मनिश्वर चेतन आदी गुणो वाला सर्व द्रवियों न अवलोकन करे छे प्रवच्चन रूपी नेत्र शास्त रूपी नेत्र ते वडे मुनियो चेतन के अचेतन आधी सर्व गुणो वाला सर्व द्रभ्यों ने जानी शकेच जिनेंद्र ना परम आगमने योग्यकाड़े बहु विने थी भणता जिनेंद्र जिनोमा इंद्र जेवा ते भगवान तर्थन करोए मुलुक देश्टा आगमना भगवान तर्थन करोच जिनेश्वर छे जिनेंद्र छे ए जिनेंद्र जे कहा ते परम आगमने योग्यकाड़े बहु विने थी विने भवमान पुर्वक आदर सहीत भणवा ते प्रवचन भक्ती छे छद्रवियो साथ ततो नवपदार्थोना भेद सर्व गुण परियायनू प्रवचन म वर्णन छे बद्धूज शास्त्रमा एना भेद प्रती भेद बदू बतावेलू छे एना गुण परियाय बद्धूज वर्णन भगवाने करेलू छे भूत काल अनन्त भई गयो भविष्य काल अनन्त आवशे अने चालू वर्णन काल ते सर्वनू सरूप जेमा वणवेलू छे अनन्त काल ख्रण ख्रण जताँ अनन्त काल भई गयो एक समय समय करता अनन्त काल तो गयो अने अजू भविश्य अनन्द छे ये नोई कोई अन्त न थी अने चालू वर्तमान काल एक समय मात्र विजा समय तो ए भुतकाल बनी गयो तेमा इस सास्त्रमा सर्वनू वर्णन करेलू छे तेमा अधो लोकनी सात प्रत्वियो आपनी नीचे सात नर्को छे सात प्रत्वियो नार्कियो ने वस्वाना उपजवाना स्थान को तेमना आईश्य काया नर्को आशी जिवोनी वेदना गती आदिनू बधू वर्णन भवनवासी देवोना साथ करोड बहुत्तिर लाक तो भवन छे नीचे भवनों छे भवनवासी देवोना तेमना साथ करोड ने बहुत्तिर लाक भवन छे धेवना स्थान छे साथ करोड ने बहुत्तिर लाक तथा तेमना आयुश्य काया केकली वैभावेनों सुं विक्रिया सुं भोगादी अधो लोक समंदी व्रणन करेलूं छे तेमा मद्य लोक समंदी असंख्यात द्वीप अने समुद्रोनू आप मद्य लोक मा अपड़े के वाई ये उपरे सातर जुप्रमान देवलोको छे उपर जोतिष चे पसी वेमानिक छे ब्यंतरों अहियां छे नीचे पड़ेना निवासो छे अने भोण वासी नीचे छे नीचे नरको छे या मद्य मा अड़ी द्वीप सुदी मनिश्यों छे त्यार पछी न थी द्वीप तो एवा गहां छे आपड़े वचमों छे एकले जम्भू दिप एक लाख योजन्नों छे तेने फरतो बेलाक योजन्नों लवन समुद्र छे तेने फरतो चारलाक योजन्नों धातकी खंड छे बगडी ना कारे तेने फरतो आठ लाक युजिन्नों कालो ददी समुद्र छे तेने फरतो एक एक टी बमना सो लाक युजिन्नों पुष्करार द्वीप छे सो लाक युजिन्नों पड़िमा अर्धा मौत तो खाली मानशत्तर परवतत छे बदो खाले अर्धामज मानस हो छे इतले बेद्वीप आवया जंबू दीप धात की खन ने पुशकर आर्ध पुशकर द्वीप चाखो पुशकर आर्ध कयो किमके अर्धामज मनिश्य छे या धीप दीप मा मनिश्यो छे आग शेत्र पिस्ताली लाके उजुन्नों थाई छे इड़े शिद्ध सिलापन उपर 45 लाके उजुन्नी छे अब भधु वरणन शास्त्रों मां भगवाने केवलना अन्ती जोईने कहुं छे तेमां मद्य लोक अपने मद्य लोक मां स्थिये तेमां संख्यात द्वीप द्वीप अल्याप प्रत्वी एवो एक द्वीप एक समुद्र एक द्वीप एक समुद्र एक एक दी बमणा बमणा आवा एक बिजाने फर्ता फर्ता एवा किटला असंख्यात संख्यामोनिय आविशके अने छेलो जे समुद्रच है ते स्वयम भू रमन समुद्रच अर्द रज्यू प्रमान छे एक रज्यू प्रमान आटली बदिव एक एक दी बमना इटले एक लाख वजी बे लाख वे दी चार चार ती आठ सोड आज सोशो दीजिये तो लाखों नी संख्यात ही जाए केम के पची जो हजार आवे लाख आवे सिदा बे लाख बेना चार आठ पचास लाख तो के पची सिदा करोड करोड तो बची बे करोड चार करोड आठ करोड एम चालता चालता असंख्यात नी संख्या थे जाएचे अटलू बदूता मद्य लोक माँ छे आप बद्धू मडे मडी ने एक रज्जू परमान था ये ना करतो साथ गणू उपर अटलू असंख्या द्वीप समुधरी ने एक अज रज्जू परमान अने एवो साथ गणू उपर ने साथ गणू नीचे छे तेम मद्य लोक समन्दी असंख्यात द्वीपने समुधरोनू तेमा जे महाविदे क्षेत्र चे बच्चे जम्बुदिप मा तेमा मेरू परवत चे सोनानो पजी कुला चल विजा परवतो नदी द्रह टे तड़ावादीनू कर्म भुमीना विदे आधी क्षेत्रोनू महाविदे क्षेत्र पांच महाविदे क्षेत्र महाविदे एक जम्बुदिप मा एक महाविदे जम्बुदिप मा बे महाविदे धातकी खंडमा बेवाविदेप उश्क्रार्दमा ये डबल लबो मोटू छे एकले इवी जिते पांच महाविदेग शेतर थया एवा पांची भरतक शेतर छे आ कर्म भूमियों के बाए जया कर्म करे जी जया कल्प रक्स न थी आने पांची भरतक शेतर मा एक जम्बुदीप मा बे धातकी खर्णमा ने बे पुश्क्रार्दमा पांच दया भरतक शेतर ने इवा ये पांच पछा एरावात शेतर छे ते एक जम्बुदीप मा बे धातकी खर्णमा अने बे पुश्क्रार्दमा आ पंदर कर्म भूमियों के वाए इले कर्म भूमी विदेह आदी क्षेत्रोन वणन पजी भोग भूमी नाए बे प्रकार लख्या एक तो भोग भूमी ओ पहलो आरो बीजो आरो तरीजो आरो थाए त्या बदा इकलिया जोए भोग भूमी छे चोथा आरा मुई तरथंकर थाए पछी बिजय अंतर द्विपों छे ते पणा भोग भुमी छे बदी जा जम्बु द्विप न छेड़े लवन समूद्र नी अंदर आवी जाने डाढ केम होए तेमा आवा बेबे भाग चार खुणे निकलेला छे ते एक एक पर साथ साथ द्विप छे आवा तो कुल छपन द्विप था छपन द्विप तेमा आवा बदा इगुलिया रहे छे ते जोडलू जन में जोडलू मरे ए जरे एमनो देच उटवानो होए तेरे उगणियासी दिवस पहला एक जोडलू जन में एमना थी पछी ये उगनियासी दिवसे पालंग करें पछी ये बन्ने देछ छोड़ी निस्वरगेच जाए मन्द कशाई होए बहु ये ले मरीने देवलोक माच जाए इमने आप पांस सली होजे आपड़े दस के बार के किटली होए ये अमने चपपन होए ये अठ्ट्याविश ना अठ्ट्याविश अने अमने आहार नीच्छा एकांत रेथाए एकांत रेथाए ताय तकल प्रिक्ष बदा होई छे लिया कर्म भूमी थाई अंतर दिपो समंधी मनिश्य के बाए चपपन अंतर दिप मनिश्य एनु अर्णन पची कर्म भूमी ना तथा भोग भूमी ना कर्तविय आप अंदर आपड़ी माविदे भरतने रावत अपंदर कर्म भूमी अने आभोग भूमी ना कर्तविय सुंसुं होए आईश्य केटला होए काया केटली होए सुख दुखादीनू तिरियन चोनू अने व्यंतरोना निवास बैभाव परिवार आईश्य काया सामर्थिय अने विक्तिरियानू वर्नन छे मध्य लोकमा जोतिश्क देवो छे अपड़े उपर देखाए तारा वगेरे जोतिश्क देवो छे तेमना भिमान वैभाव परिवार आईश्य काया आदीनो सुरिय अने सुरिय चंद्र ग्रह नक्षत्रोना मार्ग गती संयोग आदीनो वनन छे जंबु दीपमा बे चंद्रने बे सुरि जंबु दीपमा धात की खंड मां छे अने 21 कालो ददी समुद्र मां छे अने 34 पुष्कर दीपमा छे एम जिम छे तेम भगबन तोई कईू ने आप रमाने सास्त्रों मां लखाएलू छे आप रमाने उर्द लोक मां 63 पटलो सहित स्वर्गनू और अहम इंद्रना पटलो नू पटल मां तेम कईुग जेम या माल केम होय तेम ये देवलोक केम उपड़नी चे ना विभाग चे वू कहीं छे आमा उर्द लोक मां 63 पटलो सहित स्वर्गनू अहम इंद्रना पटलो नू पांच अनुतर्विमां बदा अहम इंद्र छे इंद्रा दी देवोना वहिभाव परिवार आईश्य काया शक्ती गती सुखा दिनू तेमा वणन छे आ प्रकारे सर्वगने प्रत्यक्ष देखेला केवल ना जियुत आब दू केवल ना बड़े बदू जोयू छे प्रत्यक्ष देखेला सर्वगने त्रने लोकोना समस्त द्रव्योना उत्पाद वे ध्रोव्यनू वर्णन प्रवचन्म करेलू छे कर्मोनी प्रकर्तियों ना बंद उदय उदिर्णा सत्ता संक्रमाण आदीनू सर्वर्णन आगम्मा छे लेक रुपाले के छे का आब दू ने हूँ जानूं तेती शुकलर दे आवा तत्वग नाननी बृद्धी करूं समाटे तो कि आजी अनन्त काल थी क्या क्या भटके छे अब दी गतियों माज सुख दुखनों भूगता था छे सुख तो भौवतिक छे कि शाश्वत की अतिंद्रियों सुख न थी इंद्रियों नू सुख अमा किटी बादा आवे छे अनन्त काल थी केमा केमा दुख भूगवे अने क्या क्या आज जन्द में छे अनो एने ख्याल आवे तो कई भेराग आवे के हो आउँ थाई छे तो अवे एथी केम छूटूं एन उपाई शोदे हवे सहत सुख सादन्वा आविशे जनावे छे के शुत ग्नान जेवु ग्नान छे के जेना थी शास्त्र ग्नान थाई छे मती ग्नान शुत ग्नान जे विशेश विचार वड़े थाई ये शुत ग्नान थी शास्त्र ग्नान थाई छे आगमोनु ग्नान थाई अने जे थी आत्मा नो भेद विग्नान थाई छे अने जे कही पर जी वो मुक्ती ने पामया चे ते भेद विग्नान थी पामया चे भेद विग्नान तह सिद्धा सिद्धा ये किले के चना ये सेवा भावतो बद्धा बद्धा ये किले के चना आज दिवे सुधी जे की मुक्ती ने पाम्या ते भेद गनानना बड़े नो देती भिना आतमा चुछे देहा दिती भिना आतमा एम भावना निरंतर भावी शुद चेतन सरूप अभिना सिव आतमा चुहूं सहजात में सरूप चुबिजा बधा मारती पर छे आज शरीद पर मारू नहीं एवी भेद नान तह सिद्धा भेद नान ती बदा सिद्ध थेया चे अने जे की पन संसार में रहा चे ते भेद नान ना भावे जेने भेद नान नी भावना न भावी ते जो संसार में रहा चे आ आतमा रागा दी भाव कर्म नाना वरिनिया दी द्रवे कर्म और शरीडा दी नो कर्म ती भिन्द छे आ भेद नान नी भावना महारो आत्मा राग देश रुप भाव कर्म केवाई जेना ती द्रवे कर्म नो बन था एक नाना वणिया दी तो राग देश ही महारो सभाव न थी राग करवान मारो सभाव न थी तेम द्वेश करवान मारो सभाव न थी आ भाव कर्म छे पुद्गलना निमित्ते जीमने थाई छे अने गनाना वणियादी द्रवे कर्म ये थी बन थाई छे आ द्रवे कर्म केवाई गनाना वणियादी अने शरीर आदी येना फल रुपे न आत्मस रूप छो, आ महरुए में कई आब अधा महराती जुदा छो, उतो सिद्ध सम छो, सिद्ध जेवो सुद्ध छो, सर्वजीव छे सिद्ध सम, पर जे समझे ते ते रूप थाई, इन्ना समझे तो संसार मों जरे चार गती मों भटके, के विरते समझे उं, सद्ध गुर सद्ध गुरु आगना ये समझू, सद्ध गुरु जे जाने, जनावे, ते प्रमाने समझवा, कोशिस करवी, अने जिन्द सा, सद्ध गुरु आगना जिन्द सा निमित्ध कारण माई, भगवान सर्वग्णी नी जिन्द सा, तेर्थं करोनी, एक एवल नाद में दसा छे, ये आपड़े प्राप्त करवी छे, कोण प्राप्त कराव से, सद्ध गुरु भगवन, जे मार्ग मों जेरिया चे एन्या कहा प्रमाने बर्ती है, तो ये जिन्द दशाने आपड़े पामिये, पर सद्ध गुरु ना आश्रे ने ले, तो ये जिन्द शाने न पामे, पामे नहीं सिद्धत्वने रहे भ्रांती मा सिद्ध शिद्ध सम्मा सर्वजीव शुद्ध छे जेने आत्मानु भव थाई छे तेने जे भाव शुद्ध गनान प्राप थाई छे आत्मानु भव थाई ते शुद्ध गनान एनामो परिणम्यू भाव शुद्ध थाई छे ते जे भाव शुद्ध गनान पामी जाई छे ए आत्मानु भव जे केवल नाननो प्रकास करी दे छे केम केकेवल नाननो बीज छे बीज माती प्रक्ष्था तेम पर प्रेम प्रवाह बढ़े प्रभु से तो सब आगम भेज सूर बसे प्रभु से के प्रभु हरक नतियागो तेम प्रेम रुपी जे गुण छे एतो एने बाहर संसार मा बेरी नाख्यो छे पर प्रेम पर पदारत प्रते नी प्रिती बढ़ें प्रभु से अत्माना गुणो प्रते जो लागे तो सब आगम भेज आगमो रष्य भेज सूर बसे वह केवल को बीज ग्यानिक है केवल नाननु बीज नानियों केचे बीज रोपाईजे से यहांती प्रजी ब्रक्ष केवल नाननु ब्रक्ष थासे अने अने मुक्ष रुपढाव से वह केवल को बीज ग्यानी कहे निज को अनुभव बतलाई दिये पताने अनुभव थासे देधि भिन आत्मान अनुभव ज़े जार दिगत बदु तुछ भास से, यह लिए अन्नो शक्षात अनुभव ज़े आत्मान अनुभव, अज आत्मानुभव जय केवल्नान नो प्रकास करी देछे, कोई योगी ने अवदी गनान के मन्ह परियोग्नान न पन होए, तो पन श पर शिद्धा शृत गनान ती केवलनान थही सके। माटे आपने अटनू करवा युगी छे के आपने सास्त्रगनान नो विशेश अभ्यास करता रेवूं के जे थी आत्मानु भव प्राप्था। आत्मानु भव था सास्त्रगनान अमिसा मिलवता रेवूं के लिए सत्पुर्ष्णा वचनोंने बोधने वांचता रेवूं विचारता रेवूं। तो विचारता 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 रेवूं आत्मानु भव था से वस्तु विचारत ध्यावते मन पामे विश्राम। बधी वृत्तियों शान थाई जाए रसस्वाधत सुख उपजे अनुभव याको नाम। तो यह आपने हम कहँँ, पृपाल देव पन के तत्त्व गनानी विर्धी करो। तेम्या केचे सहज द्यात्मानिस पर्धा सअनेस सब्याशकर साद्मानिक आप प्रकाश करता है आगम द्वारा भग्वंते बोधेला तत्वग्नानी शुक्ल रदय वर्धी करूं। आगम द्वारा भग्वंते बोधेला भग्वंते वर्धी करूं। आगम द्वारा भग्वंते बोधेला भग्वंते बोधेला भग्वंते वर्धी करूं। आगम द्वारा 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 भग्वंते बोधेला भग्वंते वर्धी करूं। एक आडू लाकणो बांदी ने एक इटली मोटी शाकल लबडा निचे। आप दूख करीले पछियानेयम केजे। के जारे हुं काम बताओं त्यारे काम कर पण जारे काम न बताओं। त्यारे तारे तु सुक तारे सुकरवान। यहना उपर चड़वू उतरवू। देव पण सुक है के तु तो मारा माथा उपर नो निकड़े। कैनी अवे उपर मारा स्थाने जोँ छूं। काम होए त्यारे मने याद कर जित। मन ने ठकवी नाखे पिलो ठाकी जाया आखोदाडों चड़ उतर करे। मन ने इतनु बदु काम आप्पूं के ना विजा खराब विचारों माटे अवकास अजनी रे। शुब काम शुद्धना लक्षे इतनु बदु काम जोई है। संसारी जीवों संसार ना काम मों मस्त रह छे एवों मश्गूल पड़ूं परमार्तमा हुँ जोई है। आज ये समाजना उपरी दयान सरस्वतियता आम वो रश्ट पुष्ट कस्ते मों कसरत करावें। इले शरीर पुष्ट धेलूं मजबूत। इले एक एना अनुयाई हैं कहूं कि आपका शरी इतना मजबूत है तो आपको काम नहीं सताता है। तेरे जवाब सुण है along आपके है। काम। कौंसा काम। मैं तो काम में ही हूँ। किसी हूँ काम, का यो बढ़ी काम। मने तो काम थी आना थी उच्छी जो नवरासज न थी आनि बीजा विचारों हूँ क्या करूँ। मैं तो काम में ही हूँ मुझे समय नहीं है ऐसे विचार को करने के लिए एम जवाप यो एम आपने एसू शिक्षा आप है कि तमेपन मन ने इतलु बदू व्यस्त राखो कि एने बिजाक आ अशुब विचारों माटे तो अवकास सज नहीं रहे एले नियमित जिवन करी समय सर एने कईन की काम सप्याज करिये तो एने आवाप विचारों माटे वकास नहीं रहे कि तला माटे तो आदस कलाक नहीं भगवाने भक्ती गोठी तैर बजी भी कि तला सास्त्रों एना पाचा फिरबवा याद करवा के तनू बदू मुनियों ने बढ़ केटनू बदू काम होई छे इलिए नवरास तो मळेज नहीं केमके नवरों बैठो नखोज वाले आप मन युँँ छे अनरे मन जेने जित्यू तैने सग़ू जित्यू मन साध्यू तैने सग़ू साध्यू यह वात नहीं खोटी એમ કહે સાધ્ય તે નભીમાનુ એકહી વાત છે મોટી ઓ કુંથુ જીન મણડુ કી મહીન બાજે मनडों की महिन बाजे ओ कुन्थो जिन मनडों की महिन बाजे मनडों दुरा राध्य तेव सयान्यों आगमती मती आन्यों अन्ग जी के छे ये भगवान आप या मनने वस करिए येम आगमती में जान्यों छे मनड़ु दुराराध्य दुषकर रिते जनी अराधना थे शक्या एले वस्त आई सके मनड़ु दुराराध्य तेवसयाणियो आगमती मती आणो अन भगवाने सुक्या अन्गंजी आनन्द घन्न कहे माहरु आणो तो साच्यों करी जाणो मारु मन वस्त करी ने आपो तो जाणो कि हाँ जरूर आपनू मन वस्त थे आनन्द थे जाणो आतो कोई रिते बाज तुझ नती समझ तुझ नती जिम जिम जतन करीने राखों तिम तिम लगू भाजे हो कुन्थु जिन मनडु की महीन बाजे मनडु की महीन बाजे हो कुन्थु जिन मनडु की महीन बाजे इटले कृपाल दो के आवा मनने स्थिती सापक राखों अर्थात नानी पुर्षोत पताना आत्म सभाव मैंने स्तिर राख है हुँ पने वा मन्ने नानी पुर्ष्ण ना वचन ना अधारे एमा मन्ने रोकीने स्तिर राखवानों प्रयद्न करूँ कृपाल दे वचना म्रतमा कहे एमनी के विश्थिती छते अमारू जे चित्त 358 पानों पर कृपाले कहे अमारू जे चित्त ते आत्मा सिवाए अन्य स्थडे परती बद्धता पामतू न थी क्षान पांट अन्य भावने विश्थिर थतू न थी सरूपने विश्थिर रहे छे ये उजे अमारू आस्चेर कारक स्वरूप ते हाल तो क्याई कहुजतू न थी घणा मास वित्या थी तमने लखी संतोस मानिये छे अमारू मन तो जिरंतर आत्म स्थिर रहे छे परती बद्धता पामे छे पिजा कोईपन एक शण मात्रपन अन्य भावने विश्थिर थवा इच्चतू न थी सरूपने विश्थिर रहे छे सिती मन ने सिती थापक राखूं प्रुपाल दे आपन ने के पोतानू सहलूं चे ते जिनावे ये उजे अमारू आस्चेर कारक सरूप खाल तो क्या ही कहुँ जती जतू न थी कोने कही एक कोन समझी शके के बदा पोताना मन पर जूए तो एक एने एक अल्प समय रोकी राख हूँ हाथ न थी रहतूं तो एजाने के विर्दे कृपाल दे विकरियों से पने वू अमारू आस्चेर कारक सरूप ते हाल तो क्या ही कहुँ जतू न थी घणा मा सवित्या थी तमने लखी संतोष मानिये चे घणा महिना थी कि एले सो भाग महिने लखी ने संतोष माने चे नानी पुर्षों ने आत्मत ध्यान मा विगन ते बदू अपरिये लागे परंकृपाल ने दुकान उपर ध्यान मा बैठा हाता दुकान उपर ते एक जण पेपर नो नमू नो लईने आवे और ने कहुँ के लियो सहेब ते सामड़ी ने आत्मत ध्यान मा भंग थवा थी परंकृपाल ने बोल्या के ना करता माथूं ले लिदू होत्तो आव उडाडी दिद्यों तो दुखनी थात पन आत्मस्थिर्ता नो आज भंग थवा थी हमने एटनू अपरिये लागे छे एम तेमना मन नी केवी स्थिती स्थापक दशा इतले के सुरूपमा भगनता हसे ते यां जड़ाई आवे छे इतले कृपाल लेग आपड़ने कहे मन ने स्थिती स्थापक राखूं आप नमाने 277 वाक्य पुरूत हैं विश्थेस आपने आतिकाल लेश्वा